बिहार पंजायत आम चुनाव 2021 सदर परखंड जिलादर भंगा निर्वाचन छेतर संख्या 11 पंजायत विजूली की निवासी हाज्रा खातुन पती हाफिज नसीर अहमद ने सरपज पत के लिए 2544 मत पाकर 1649 के अंतर से पूरे परखंड के अंतर एक इत्यासिक जीत दर्स की है आपको बता दू कि हाजरा खातुन पती हाफिस नसीर एहमद पिछले पांच वर्सों से सरपंच पत पर कारिकर थी पजायत की जन्ता का इनके उपर जो विश्वास जागा है इससे यह पता चलता है कि लोगों को वास्तविक रूप में गराम कचारी से लाग मिला और इमांदारी और निस्पक्षता के बिना किसी भै और लोग भिनलालच के साथ सब को न्याई मिले सामाजी के एक तब बनी रहे लोगों का विकासो शान्ती और समरिद्धी समाज के सुन्दरता बने इसके लिए परस पर पडियास क्या जन्ता का बहुमूलिय समर्थन पाकर हाफिज नसीर अहमद सरपल्पती ने लोगों का शुक्रिया अदा करते हुए कहा कि मेरे जीवन का मातर एक ही उदेशे रहा है कि जन्जाती का सेवा करना और लोगों के काम आना और इसी कारिय शैली को देखते हुए पंचायत वासियों ने हमें फिर से चुनकर सेवा करने का अफसर परदान किया है साथी उन्होंने कहा कि मैं अल्लाह से दुआ करता हूँ कि जब तक मैं जीवित रहूं लोगों के विश्वास पर जीतता रहूं और समाजिक एकता हिंदू मुस्लिम भाई चारब बना के रखूं परखन सदर दर्वंगा कि आम मददाताओं का मैं दिल की गहराई से शुकुरियादा करता हूँ ने धन्यवाद देता हूँ जिन्होंने अपने मतादिकार का परियोग कर मेरी पतनी हाजरा खातून को सरपंच पद के लिए चुना है मैं वादा करता हूँ कि जिस तरह से निस्ठाप्रवक इमानदारी के साथ गत पांच वर्षों तक अपने पद का परियोग करते हुए पद का निर्वाख किया है उससे भी अधिक तोर पर अपने पद का निर्वाख किया जाएगा चुनकि आम मत दाता ने अपने मतों का हम पे बिश्वास करते हुए ये जिम्मेदारी दिया है और पूरे सदर परखंड में बलके हो सकता है कि पूरे जिला के अंदर में अधिक से अधिक वोट देकर सरपंच पद का पद गढ़न करने का अवसर दिया है तो इसके लिए मैं वादा करता हूँ कि बिलकुल निस्ठापुरवक इमानदारी निस्पक्षता के साथ इस पद का निर्वाह किया जाएगा किसी भी विचावलिये को या किसी भी आदमी के दबाव में आकर नय पालिका का जो एक करतब है उसका निर्वाह किया जाएगा किसी भी पद धर के या कि तरह जो है इस पद का निर्वाह नहीं होगा इसने यूज के प्रस्तुत करता है सिटी सेंटर दा कम्प्लीट मल्टी ब्रांड में स्वेर शोरूम सुभास चौक दरभंगा ली एक सक्लूसिव शोरूम सुभास चौक और बैने कौमी ताम जीन न्यूस पेपर दरभंगा